वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Allahabad high court की तरफ से अपेक्षित आर ओ आर ओ और APS इत्यादि वैकेंसीज में जो स्टेज वन का एग्जामिनेशन होता है, स्टेज वन के एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए study for civil services का पेड ग्रुप यहाँ पर शुरू हुआ है 21 जुलाई 2024 से, और इसका STRATEGY VIDEO आप देख रहे हैं। 21 जुलाई 2024 वाले ग्रुप में जो लोग आए हैं, ये आपका STRATEGY VIDEO है पूरा, इसको ध्यान से देखिएगा। सब्जेक्ट वाइज किस तरीके से आपको क्या क्या स्टडी करना है, कैसे कैसे आपको स्टडी करना है, डे वाइज कितना यहाँ पर पढ़ना चाहिए, टेस्ट सीरीज कैसे मिलेगी, सब कुछ इसमें बताया गया है। पूरा STRATEGY VIDEO यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, तभी आपको सब कुछ यहाँ पर समझ में आएगा। study material कैसे कैसे मिलेगा इसको देख लीजिए। रीजनिंग एप्टीट्यूड का कोई study material नहीं हो सकता है क्योंकि इसमें सवाल आएंगे आपके एग्जाम में और सवालों की प्रैक्टिस आपको यहाँ पर करनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जितने प्रश्न सॉल्व करेंगे उतना ही आपका लाभ होगा। पेड क्विज में प्रैक्टिस इसमें कराएंगे रीजनिंग एप्टीट्यूड की, और कुछ टेस्ट सीरीज जो आपकी होनी है इस पूरे पेड बैच में उसमें आपकी प्रैक्टिस होगी। कुछ अलग से भी क्वेश्चन हम लोग समय समय पर पोस्ट करेंगे। और टोटल करंट अफेयर आपको जुलाई 2023 से लेकर मई 2024 हमने दे दिया नेशनल इंटरनेशनल वाला, और उत्तर प्रदेश करंट अफेयर आपको जुलाई 2023 से लेकर अप्रैल 2024 तक का एक साथ दे दिया गया है। बाकी आपको हर मंथ आगे मिलता रहेगा। जो करंट अफेयर यहाँ पर दिया जाएगा नेशनल इंटरनेशनल और उत्तर प्रदेश करंट अफेयर, वही सफिशियंट होगा। इसमें रीजनिंग एप्टीट्यूड की बात हो गई, करंट अफेयर की बात हो गई, बाकी जितने भी सब्जेक्ट बच रहे हैं आपके स्टेज वन के एग्जामिनेशन में, वो syllabus कैसे होगा, 80 डे वाइज क्लास नोट्स के फॉर्म में होगा। डे वाइज क्लास नोट्स की पीडीएफ आपको दी जाएंगी और डे वाइज क्लास नोट्स पूरे होने के बाद कंप्लीट सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ दे दी जाएंगी और रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको मिलना शुरू होगी। ऐसा कर सकते हैं हम लोग कि 80 डेज से पहले ही रिकॉर्डेड क्लासेस आपको देना शुरू कर सकते हैं, लेकिन हमारा कमिटमेंट इस ग्रुप में ये है कि जैसे ही 80 डे वाइज क्लासेस यहाँ पर कंप्लीट होंगी, Allahabad High Court का भी हम आपको देने लगेंगे रिकॉर्डेड क्लासेस। तो रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से आप तैयारी कर सकते हैं। पहले क्लास नोट्स के माध्यम से करते रहिए शुरुआत के 80 दिवस, और फिर रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से उनका रिवीजन कर लीजिए, और एक बार और एग्जाम से पहले क्लास नोट्स का सब्जेक्ट वाइज जो दे दिया जाएगा पीडीएफ, उससे रिवाइज कर लीजिए। इस तरीके से आपकी पूरी तैयारी होगी। रीजनिंग एप्टीट्यूड करंट अफेयर के अलावा बच्चे जो आठ आठ टॉपिक है तो उसमें आठ आठ डे वाइज क्लास नोट्स दिए जाएंगे। कुल मिलाकर 80 डे वाइज क्लास नोट्स दिए जाएंगे। आपको study material group में डेली क्लास नोट अपलोड किया जाएगा पीडीएफ फॉर्म में 8 बजे, और जैसे ही 80 डेज हो जाएंगे तो फिर इन्हीं क्लास नोट्स का आपको वीडियो मिलने लगेगा। रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस आपको मिलेगी। एग्जाम से पहले ही सारी वीडियो क्लासेस आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी। ये हमारा कमिटमेंट है। मान लीजिए 80 दिवस जो हमारा प्लान है आपको पहले नोट्स देने का, मान लीजिए नोट्स देते देते ही नोटिफिकेशन आ जाता है या अगर Exam date आ जाती है तो हम सारी चीज़ें प्रीपोन करेंगे और वीडियो क्लासेस आपको पहले ही मिल जाएगी। लेकिन अभी का कमिटमेंट हमारा ये है कि पहले आपको क्लास नोट्स की पीडीएफ मिलेगी, फिर बाद में आपको वीडियो क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी। जो भी study material है 2021 और 2022 जनवरी में विभिन्न शिफ्ट में जो परीक्षाएं हुई थी Allahabad High Court RO और ARO की, उसी के syllabus के हिसाब से हम यहाँ पर देंगे। ऑफिशियल syllabus में अगर थोड़ा भी परिवर्तन किया जाता है तो उस परिवर्तन को भी इस कोर्स में समाहित किया जाएगा।
ठीक है? आर ओ आर ओ के वैकेंसीज में ए पी एस इत्यादि वैकेंसी में यही syllabus रहता है। PATTERN वगैरह कई बार बदल जाता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज होते हैं। जैसे 2021 में जब लास्ट टाइम में वैकेंसी आई थी और एग्जाम हुआ था दिसंबर में, 2022 जनवरी में भी कुछ शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, तो ये पेपर सीबीटी फॉर्म में ऑनलाइन हुआ था, वैसे पहले ऑफलाइन हुआ करता था, ठीक है। तो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, आप पूरी तैयारी जो है हमारे साथ कर सकते हैं इसमें syllabus की। इसके syllabus में आप देखिए, general science, history of India, Indian national movement, Indian polity, economy, culture, Indian agriculture, trade, commerce, population, सारे पॉइंट्स वैसे ही आपको दिखने, देखने को मिल रहे हैं। जैसे यूपीपीएससी में जब भी कोई पेपर होता है उसमें जीएस के पॉइंट्स होते हैं। एडिशनल इसमें क्या है, जनरल इंग्लिश इसमें एडिशनल है जो नहीं होती ये सारे एग्जाम्स में, और एक एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स ये इसमें एडिशनल है, और थोड़ा सा मैथमेटिक्स के भी सवाल इसमें आते हैं। तो पूरी तैयारी इसमें आपकी कराई जाएगी। कुछ प्रैक्टिस वाले पॉइंट्स हैं जैसे रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इसमें आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और प्रैक्टिस ही इसमें आपको आगे लेके जाएगी। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको लाभ होगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा थ्योरेटिकल वाले ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे। एप्टीट्यूड वाले सेक्शन में मैं अभी पेपर्स आपको दिखा दूंगा तो और अच्छा अंदाज़ा पड़ जाएगा। और बाकी जो चीज़ें बच रही हैं उसका इस तरीके का कंटेंट दिया जाएगा कि अगर आपने अच्छे से पढ़ के रिवाइज़ कर लिया है, क्योंकि हमारे पास काफ़ी टाइम भी है अभी, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, रिवाइज़ कर सकते हैं और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज को फॉलो करके अपनी मजबूत तैयारी कर सकते हैं इन पॉइंट्स की, जिससे आपका एग्जाम हो तो आप उसमें अच्छा परफॉर्म कर सकें और सबसे ज़रूरी ही कट ऑफ तक पहुंच सके। कट ऑफ इसका देखना बहुत ज़रूरी है, मैं पहले ही दिखा दे रहा हूँ, जिससे आप किसी तरीके के भ्रम में ना रहें। कट ऑफ मार्क्स तक पहुंचना एच सी में काफ़ी डिफिकल्ट होता है, कट ऑफ ज़्यादा जाता है। कुछ कारण है, पहला कारण ये है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है, दूसरा कारण ये है कि क्वेश्चन थोड़े ईजी साइड आते हैं, बहुत डिफिकल्ट लेवल पेपर नहीं होता है। आगे अगर होगा भी तो उसके लिए आप तैयार रहेंगे ही। और जाहिर सी बात है जब पेपर मॉडरेट डिफिकल्ट साइड जाता है कट ऑफ गिरता है, पेपर ईजी साइड रहता है कट ऑफ ज़्यादा रहता है। तो you are का कट ऑफ यहाँ पर 206 नंबर करीब गया था 2018-19 वाले में, और ये मैं जो है कट ऑफ बता रहा हूँ 250 में से, क्योंकि 50 की यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट भी होता है, ठीक है, कंपलसरी टाइपिंग टेस्ट होता है, और 200 मार्क्स यहाँ पर आपके सीबीटी के जोड़े जाते हैं स्टेज वन के, तो उसको मिला करके ये आपका कट ऑफ बना था 205 नंबर। और ये फिर भी काफ़ी ज़्यादा माना जाएगा क्योंकि जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसमें जो टाइपिंग सीखे हुए लोग हैं आसानी से चालीस, पैंतालीस, सैंतालीस, अड़तालीस तक नंबर भी स्कोर कर सकते हैं। टाइपिंग के थ्योरेटिकल नहीं है, उसमें आपको पूरे पूरे नंबर कई बार मिलते हैं। तो आपको ये मान के चलिए कि आपको एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर नंबर टारगेट करने पड़ते हैं अपने सीबीटी में या फिर फर्स्ट स्टेज में, और ये बिल्कुल लाए जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि कोई लाया नहीं है। पिछली बार भी हमारे कई सारे लोग जो है फाइनली इतने नंबर लाकर सेलेक्ट हुए थे, कुछ लोगों के 190 तक भी पहुंचे थे, 185, 90। तो ये आप कर सकते हैं इसमें। दो सौ बारह दशमलव सात जीरो कट ऑफ यहाँ पर 2019 वाले एग्ज़ाम का गया था, और अभी हाल में एच सी का जो एग्ज़ाम लास्ट हुआ था आपका 2021 और 22 में, उसका भी फाइनल कट ऑफ रिलीज़ कर दिया गया है, वो मैं अभी आपको शो कर दे रहा हूँ, तो आपको अंदाज़ा पड़ जाएगा। ये कट ऑफ आपका गया था you are मतलब ये 2021 वाले एग्ज़ाम में, 2021 और 22 में जो दिसंबर में और जनवरी में अलग-अलग शिफ्ट में जो सीबीटी हुआ था उसमें ये कट ऑफ ही गया था। अलग-अलग पोस्ट पर अलग-अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे गिवन है।
पेपर का स्तर कुछ इस तरीके का होता है। कहने को तो आर ओ आर ओ का ये पेपर होता है, लेकिन लेवल अभी तक देखा गया है कि इजी साइड रहता है, इजी मॉडरेट साइड रहता है। कुछ क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी टिपिकल होते हैं, क्वेश्चंस बहुत लेंदी नहीं होते हैं, ये इसमें देखा गया है। ठीक है, name the tube which connects the kidney to urinary bladder हो गया। Basic basic question NCERT based, convex lens को और किस नाम से जाना जाता है, आ, किस कलर के रे सबसे ज़्यादा बेंड होते हैं प्रिज्म से पास होने पर, रियर व्यू मिरर के रूप में हम किसको इस्तेमाल करते हैं, इस सब अवधारणा पर आधारित question, basic basic uses. Mahavir Jain ने अपनी आखिरी सांस कहाँ पे ली थी। बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो पढ़ते हुए आ रहे हैं जीएस के, जो बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं वो इसमें पूछी जाती हैं। मौर्य किंगडम की स्थापना किसने की, कुछ शिफ्ट में थोड़े से टिपिकल भी थे, जैसे प्रथम झंडा के बारे में पूछा गया था, संगठन और उसके नायक कौन कौन थे मॉडर्न हिस्ट्री में, इस तरीके से। लेकिन कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो आपको लगे कि जैसे यूपीपीएससी आरओ स्तर के क्वेश्चन होते हैं वैसा हो, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं देखा गया था। इकोनॉमी जो इंडस वैली की थी वो किस पे आधारित थी, पशुपालन पे, शिल्प पे, कृषि पे या व्यापार वाणिज्य पे। ठीक है, सिंपल बात है, व्यापार वाणिज्य। मुस्लिम स्कॉलर जिन्होंने महमूद गजनी को अ, अ, कह सकते हैं अकम्पनी दी थी यहाँ पे आने पर इंडिया एक्सपीडिशन में, उनका नाम, in which century did famous Chinese pilgrim Fahien किसके शासनकाल में आया था। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना कहाँ की थी। इस सब क्वेश्चन जो कई बार आप देखते रहते हैं, पुराने सालों के जो रिपीटेड क्वेश्चन है वो ज़्यादा आते हैं इसमें, यही कारण है कि कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा रहता है। हिंदी क्वेश्चन भी ईजी साइड रहते हैं और मैथ्स रीजनिंग के भी क्वेश्चन कोई बहुत डिफिकल्ट साइड नहीं रहते हैं। आप देखिए इस पेपर में मैथ्स रीजनिंग के क्वेश्चन इसमें अगर आप देखें बहुत डिफिकल्ट इसमें नहीं होते हैं। विमल ताज़ा हरा अमरूद बेच रहा रेखांकित पद कौन सा बताना है। तो जैसे ये हरा विशेषण उसकी विशेषता बता रहा था, ये प्रविशेषण हो गया। सिंपल सिंपल क्वेश्चन इसमें ज़्यादा आते हैं। इंग्लिश के भी क्वेश्चन कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं आते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन जो है उस पर आधारित रहते हैं वोकेबलरी पे। जैसे choose the given option to fill in the blanks, wealth beauty and fame are dash are what. इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रांजिएंट हो जाएगा, यानी कि नॉन परमानेंट, क्षणिक। She goes to work at unusual hours, तो वर्क क्या है, वर्क एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, वर्ब है कि नाउन है इसमें। ठीक है, वर्क तो वैसे वर्ब होता है, लेकिन वाक्य में क्या है ये बताना है। तो वाक्य में क्या हो रहा है, वाक्य में नाउन की तरीके काम कर रहा है। सो, इस तरीके से आपको करना पड़ता है। इसमें कंप्यूटर क्वेश्चन भी ज़्यादा कोई टिपिकल नहीं देखने को मिलता है। इसी वजह से मैंने कहा कट ऑफ ज़्यादा क्यों जाता है, ये मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। कट ऑफ इसीलिए ज़्यादा जाता है क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन डूएबल होते हैं। पेपर दो तरीके से बनता है। जो आप बाईं तरफ देख रहे हैं ये U P P S C R O R O paper के क्वेश्चन हैं। ये U P P S C R O R O paper इस तरीके का बनाता है।
ये कुछ क्वेश्चंस मैंने निकाले हैं, जैसे इसमें कथन और कारण वाले जो क्वेश्चंस आते हैं, कई सारे आजकल पूछे जा रहे हैं। अभी कथन होता है, कारण होता है, उसमें आपको बताना पड़ता है क्या उसकी स्पष्ट व्याख्या कर रहा है या फिर नहीं। अगर कोई डिटेल वाला क्वेश्चन है तो उसमें दो या तीन स्टेटमेंट दी होती है, उसमें बताना पड़ता है कोई एक सही है, कोई दो सही है या दोनों सही है। अभिकथन कारण वाले सवाल, मिलाने वाले सवाल, डिटेल वाले सवाल जिसमें एक ही फैक्ट के बारे में कई सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछी जाती है। पंजाब के विलय के बारे में यहाँ पे तीन चीज़ें पूछी गई हैं, इनमें से बताना है कौन सा सही है, कौन सा नहीं सही है। जबकि आप देखेंगे दाईं तरफ क्या दिया हुआ है, ये एच सी के क्वेश्चन हैं। ये हमने पीडीएफ आपको ग्रुप में शेयर भी कर दी है। H C R O R O के क्वेश्चन हैं और इसमें आप देखेंगे तो ये पाएंगे ज़्यादातर क्वेश्चंस डुएबल हैं और क्वेश्चंस लेंदी नहीं है। जैसे इसमें पूछा है कि कौन सा एंजाइम जो है रिस्पॉन्सिबल होता है ब्रेकडाउन ऑफ प्रोटीन के लिए स्टमक में, अब कौन सा ग्लैंड ग्रोथ हार्मोन सेक्रीट करता है, जो आ, कौन सा स्नेहक यानी लुब्रिकेंट के रूप में इनमें से इस्तेमाल किया जाता है, तो आंसर जो है ग्रेफाइट हो जाएगा। सिंपल बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो हम बचपन से अपने क्लासेस में पढ़ते हुए आए हैं वही सब ज़्यादातर इसमें पूछे जाते हैं। ऐसा मैं नहीं मान के चल रहा हूँ कि इस बार भी इतना ही ईजी पेपर होगा, लेकिन जब भी ईजी पेपर होगा कट ऑफ ज़्यादा जाता है और जब भी टफ पेपर होगा कट ऑफ गिरेगा, तो वही इक्वेशन होती है हमेशा। अगर ईजी पेपर आया तो उसमें ज़्यादा नंबर ऑफ सही क्वेश्चन आपको निकालने पड़ते हैं। अब लास्ट बार कई शिफ्ट में एग्जाम हुआ था तो एक एवरेज हमने निकाला है कि किस शिफ्ट से कितने क्वेश्चन यहाँ पे आए थे किस सब्जेक्ट से। तो जनरल साइंस से आपके सत्रह से अठारह क्वेश्चन देखे गए थे हर शिफ्ट में, फिर आपके हिस्ट्री ऑफ इंडिया से बारह क्वेश्चन देखे गए थे, नेशनल मूवमेंट से उन्नीस क्वेश्चन देखे गए थे, तो कुल मिलाकर हिस्ट्री से तीस सवाल लगभग हर शिफ्ट में आए थे। हिस्ट्री काफ़ी बड़ा इसमें पोर्शन है। इंडियन पॉलिटी इकोनॉमी कल्चर से यहाँ पर देखे गए थे सोलह प्रश्न, दस प्रश्न यहाँ पर इंडियन एग्रीकल्चर ट्रेड कॉमर्स से देखे गए थे, इसमें डेटा भी पूछा गया था, बेसिक भी पूछा गया था। World geography, geography of India resources से यहाँ पे सात क्वेश्चन आए थे। एक्चुअली पॉपुलेशन इकोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन माफ से माफ़ कीजिएगा, सात सवाल आए थे। बाईस क्वेश्चन यहाँ पर world geography, geography of India national resources से आए थे, नेचुरल रिसोर्सेज से, रिसोर्सेज ऑफ इंडिया से, human geography, physical geography, environment सब कुछ इसमें शामिल था। इससे बाईस सवाल आए थे, बीस बाईस सवाल हर शिफ्ट में, किसी में चौबीस थे, किसी में बीस, तो एवरेज यहाँ पर निकाला गया बाईस, इक्कीस भी थे किसी किसी शिफ्ट में। करंट अफेयर से यहाँ पर उन्नीस सवाल पूछे गए थे, मतलब दस परसेंट पोर्शन आपका करंट अफेयर का रहता है। कभी कभी पच्चीस सवाल तक भी करंट अफेयर के देखे गए थे एक शिफ्ट में। फिर एप्टीट्यूड सेक्शन से अब पच्चीस प्रश्न इसमें आए थे। Special knowledge regarding education, culture, agriculture, industry, trade of Uttar Pradesh, मतलब यूपी जी के कुल मिलाकर यूपी करंट अफेयर से ग्यारह सवाल आए थे इसमें। इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज से सभी शिफ्ट में बीस सवाल इसमें आए थे, दस हिंदी के, दस इंग्लिश के, सभी शिफ्ट में। और एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर से यहाँ पर बाईस प्रश्न लगभग हर शिफ्ट में देखे गए थे, इक्कीस से बाईस।
तो इस तरीके से आपको तैयार करना है, बारह बिंदु और करीब 200 प्रश्नों का ये पेपर। तो इस तरीके से लगभग आपको हर जगह पे फोकस करना पड़ेगा। कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, जैसे हिस्ट्री है, history of India national movement से तीस प्रश्न बन रहे हैं और ज्योग्राफी से बाईस तेईस तो बन ही रहे हैं। तो one fourth portion history geography है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। करंट अफेयर से भी बीस बन रहे हैं, एप्टीट्यूड से पच्चीस और हिंदी इंग्लिश से बीस। तो ये एक अच्छा मतलब है कि आपको हर एरिया पर फोकस करना पड़ेगा। मैंने कहा कि इसमें कट ऑफ ज़्यादा जाता है तो आपके पास ज़्यादा चॉइस नहीं रहेगी क्वेश्चन को लेफ्ट करने की। आपके पास यही चॉइस है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन उसमें सही निकालें, तभी आप कट ऑफ जो कि काफ़ी हाई जाता है उसको क्रॉस कर पाएंगे। एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर भी यहाँ पर थोड़ा सा स्टडी करना पड़ेगा। जो लोग नॉर्मल यूपीपीएससी के आर ओ आर ओ की तैयारी करते हैं उनके में कंप्यूटर मेंस में आता है, लेकिन इसमें प्रीलिम्स में आएगा ऑब्जेक्टिव फॉर्म में। और मैंने जैसे बताया कि प्रैक्टिस यहाँ पर बहुत ज़रूरी हो जाती है। जब ज़्यादा नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स होते हैं, 200 का पेपर होता है, 200 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, तो ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने की यहाँ पर आपको हैबिट बनानी पड़ेगी। तो इसी वजह से डेली 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम लोग करा रहे हैं। कई सारे हो चुके हैं, मतलब अभी आप ग्रुप में जुड़े हैं पेड क्विज वाले में, लेकिन क्विज ग्रुप हमारा काफ़ी पहले से चल रहा है, तो कई सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके हैं। और जो क्वेश्चन हमने कराए हैं अभी हाल में जितने भी पेपर हुए हैं उसमें कई सारे क्वेश्चन आए हैं, भले ही हमने उस एग्जाम को टारगेट करके ना कराया। फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे आर ओ आर ओ का जो कैंसिल्ड पेपर है वो हुआ था, अभी और भी जो पेपर बीच में हुए थे यूपी ट्रिपल एस सी के कई सारे हमारे करंट अफेयर क्वेश्चन जो क्विज में कराए हुए डायरेक्टली उन पेपर्स में आए। तो 20 प्रश्न यहाँ पे जीएस के सब्जेक्ट के हम करा रहे हैं, 10 प्रश्न सामान्य हिंदी के, 10 प्रश्न जनरल इंग्लिश के, 10 कंप्यूटर के यहाँ पर डेली बेसिस पर आपको कराए जा रहे हैं। और कई सारे प्रश्न हो चुके हैं जिनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। H C R O A R O के लिए आप ये समझिए कि आपके एग्जाम में आपको तैयारी किस तरीके से करनी है कंटेंट की। कंटेंट जो है इसमें कोई भी टॉपिक हो सकता है। फॉर एग्जांपल कोई स्कीम ले लेते हैं, स्कीम हम लोग ले लेते हैं इसमें पीएम विश्वकर्मा स्कीम, पीएम विश्वकर्मा योजना ये लॉन्च किया गया। अब इसमें तथ्य जो है वो आपके एग्जाम में इसी तरीके से पूछे जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसी वजह से मैं इसका उदाहरण ले रहा हूँ कि ये आपका तैयार भी हो जाए। पीएम विश्वकर्मा को किसने लॉन्च किया था? पीएम मोदी जी ने। कब लॉन्च किया था? व्हेन, तो डेट इसमें इंपॉर्टेंट है, सत्रह सितंबर, सत्रह सितंबर 2023। अब इसमें हु में आप लिख सकते हैं बेनिफिशरीज, इसमें पूछ सकते हैं बेनिफिशरी कौन होंगे, यानी इसका लाभ किसको मिलेगा। बेनिफिशरी होंगे 18 तरीके के ट्रेडर्स, 18 ट्रेडर्स, 18 तरीके का जो काम होता है, मछली का जाल बनाने वाले, औजार बनाने वाले, ब्लैक स्मिथ हो गए और बढ़ई वगैरह हो गए, इनको लाभ दिया जाएगा। What, what क्या है? व्हाट का मतलब इसमें आ जाएगा क्या लाभ इसमें दिया जाएगा। इसमें छह तरीके का सपोर्ट दिया जाएगा, जिसमें रिकॉग्निशन है, स्किल अपग्रेडेशन है, मार्केटिंग सपोर्ट है, ये सब, ठीक है। डिजिटल पेमेंट का आ, कह सकते हैं इंसेंटिव भी है। कितना मिलेगा अगर आपसे पूछें तो इसमें जैसे आपसे पूछें इसके तहत कितने लोन का यहाँ पे प्रावधान किया गया है, कितना क्रेडिट मिल सकता है। एक लाख रुपए पहली बार में, दो लाख रुपए दूसरी बार में यहाँ पे मिलेगा। और इसको स्कीम को कहाँ पे लॉन्च किया गया था? न्यू दिल्ली में पीएम मोदी जी ने लॉन्च किया था।
ये हो गया। डिटेल्स में अब ये कौन सी मिनिस्ट्री इसको इम्प्लीमेंट करने वाली है, तो इसमें तीन मिनिस्ट्री इसको इम्प्लीमेंट करने वाली है। सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, तीन मिनिस्ट्री ज्वाइंटली इसको जो है इम्प्लीमेंट करेगी। पहले तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो गया, और मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई हो गया, ministry of skill development and entrepreneurship यहाँ पे हो गया, स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, ये तीन मिनिस्ट्री इसको कंजॉइंटली इंप्लीमेंट करने वाली है। अब इतनी सारी डिटेल मैंने आपको बता दी। अब इसी में से क्या होता है कि जैसे बड़े एग्जाम होते हैं, जैसे यूपीपीसीएस का एग्जाम हो गया, आर ओ आर ओ का एग्जाम हो गया, कोई अदर स्टेट पीसीएस हो गया, ये कई सारी चीज़ें एक ही क्वेश्चन में डाल देते हैं, उसमें पूछते हैं कौन सा कथन सही है स्कीम के बारे में। जबकि H C R O R O में क्या होगा, हर शिफ्ट में आप देखेंगे अगर मल्टीपल शिफ्ट में पेपर हुआ, इसमें अलग अलग चीज़ें पूछी जाएंगी। कोई एग्जाम मतलब ये डेट पूछेगा किस डेट पर आई थी, कोई पूछेगा कि इसमें जो है कितना क्रेडिट दिया जाएगा, और इसमें पूछेंगे कितने तरीके का सपोर्ट इसमें प्रॉमिस किया गया है, किसी मिनिस्ट्री पूछ ली जाएगी और वेन्यू पूछ ली जाएगी कहाँ पे इसको लॉन्च किया गया। तो ये सब चीज़ें आपके एग्जाम में मतलब एक इन्फॉर्मेशन से, एक तरीके की चीज़ से, एक तरीके के कंटेंट से और टॉपिक से एक ही तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे बनाता है H C R O R O. इसी वजह से आपको 200 क्वेश्चन करने होते हैं लिमिटेड टाइम पीरियड में, क्योंकि क्वेश्चन छोटे-छोटे होते हैं। तो मैं आपको कहाँ पे ये ले जाना चाह रहा था, ये कहने का मतलब है कि आपको पढ़ना पड़ेगा खूब सारा, आपको पढ़ना कई सारी चीज़ें हैं, लेकिन एग्जाम में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो एक क्वेश्चन में एक ही चीज़ उसमें पूछी जाएगी। ऐसा नहीं है कि एक ही क्वेश्चन में तमाम इन्फॉर्मेशन आइडेंटिफाई करनी होगी, ऐसा नहीं होता है। syllabus इसमें ज़्यादा है, नो डाउट, कई सारी इसमें चीज़ें हैं, syllabus इसमें ज़्यादा है, इसमें फैक्ट्स ज़्यादा हैं, लेकिन जब एग्जाम में आप बैठेंगे तो पर क्वेश्चन जो डिफिकल्टी लेवल है वो थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। फाइव आवर्स डेली का एक आपको टाइम प्लान अपना बनाना चाहिए, चाहे आप सब्जेक्ट वाइज पढ़ें चाहे मॉड्यूल वाइज। सब्जेक्ट वाइज भी आपको ऑप्शन अवेलेबल है और मॉड्यूल वाइज भी। जो लोग मॉड्यूल वाइज स्टडी करेंगे वो जो है मॉड्यूल को एक आवर आप फॉलो करिए, एक घंटा आपको मॉड्यूल पढ़ने में जाएगा जो आपको दिया जाएगा। अब मॉड्यूल कैसे कैसे आएगा उसका हमने पूरा टाइम प्लान भी दिया होगा आपको। मॉड्यूल का टाइम प्लान अगर नहीं भी दिया है तो एक सब्जेक्ट का एक ही मॉड्यूल होगा। फिर करंट अफेयर जो पीडीएफ आपको दी गई है, आपको जुलाई से अभी तक का कवर करना है तो 45 मिनट्स यहाँ पर आप डेली करंट अफेयर को देंगे तो विद इन फिफ्टीन डेज में आप पूरा तैयार कर लेंगे, मतलब पढ़ लेंगे और फिर बाद में रिवीजन चलेगा आपका daily. Daily quiz plus P Y Q, इसमें आप 45 मिनट दीजिए कम से कम अभी, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन पुराने हो चुके हैं, उनको कवर करने में टाइम लगेगा। और बाकी बचा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो रिवीजन है। जैसे जैसे मॉड्यूल आपके 80 होने हैं, आप हर आठ मॉड्यूल बाद या हर पाँच मॉड्यूल, हर दस मॉड्यूल बाद रिवीजन का यहाँ पर टाइम प्लान बनाइए कि आप पुराने मॉड्यूल को दोहराएंगे भी। रिवीजन बहुत ज़रूरी है। जब इतना बड़ा syllabus आपको कवर करना पड़ता है तो रिवीजन की भूमिका बहुत ज़्यादा है। अगर आप रिवीजन को इग्नोर करेंगे तो आप जो है पीछे रह जाएंगे। हमेशा ही ध्यान रखिए, सब्जेक्ट वाइज पढ़ें चाहे मॉड्यूल वाइज, आपको रिवाइज करना ही पड़ेगा। कुछ ऐसा यहाँ पर आपको टाइम प्लान खुद बनाना पड़ेगा कि आप पढ़ी हुई चीज़ को दोबारा पढ़ें, और अभी टाइम है, अभी आप रिवाइज कर सकते हैं कई सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने के लिए।
जो लोग सब्जेक्ट वाइज पढ़ेंगे, आप अपने टाइम प्लान को फॉलो कर सकते हैं। बस हमारे जो कह सकते हैं नोट्स को सब्जेक्ट वाइज में शामिल करना है आपको। जैसे मान लीजिए आप एक दिन हिस्ट्री पढ़ते हैं, ठीक है, हिस्ट्री के साथ आप इन्वायरमेंट पढ़ते हैं या फिर करंट अफेयर पढ़ते हैं या यूपीजी के पढ़ते हैं, आपको इसमें मैनेज करना पड़ेगा। दो से तीन सब्जेक्ट लेकर के डेली आप चलें, आप इसमें सब्जेक्ट मिक्स करते हुए इसमें पढ़िए। एक सब्जेक्ट कुछ लोग फिनिश करते हैं फिर दूसरे को उठाते हैं, ये अप्रोच भी आप चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। लेकिन आपको भी चार से पाँच घंटे यहाँ पे देने होंगे प्रैक्टिस के लिए, कम से कम आपको पैंतालीस मिनट देने होंगे अगर आप सब्जेक्ट वाइज भी स्टडी कर रहे हैं तो। एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, रीजनिंग एप्टीट्यूड की अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिएगा। ये नहीं सोचिएगा एग्जाम आएगा तब हम पढ़ेंगे, तब जो है इतना नहीं कवर हो पाता है। रीजनिंग एप्टीट्यूड पूरा प्रैक्टिस पे आधारित है। आप इस तरीके के क्वेश्चंस लगाइए जैसे आपको पीवाईक्यू में देखने को मिलते हैं। हम पीवाईक्यू सबसे पहले सॉल्व करिए रीजनिंग एप्टीट्यूड के लिए, इसके क्वेश्चंस लगाइए पीवाईक्यू में, उसके बाद हम आपको फ्रेश क्वेश्चंस उपलब्ध कराएंगे पेड क्विज में और कई सारे क्वेश्चंस के सेट की पीडीएफ भी आएगी। लेकिन सबसे पहले तो पीवाईक्यू में रीजनिंग एप्टीट्यूड दिया हुआ है वो आप सॉल्व करिएगा सबसे पहले अपने शुरू के टाइम प्लान में। जिन चीज़ों से आपको बचना है वो मैं पहले बता दे रहा हूँ। लाइव क्लासेस जैसी चीज़ से कतई बची है यहाँ पे। एच सी जैसा जो एग्जाम पूरी तरीके से फैक्चुअल रहने वाला है। लाइव क्लासेस सिर्फ आपका टाइम हैम्पर करेगी, जितना टाइम आप किसी भी एक लाइव क्लास को देते हैं उतने में दो तीन सब्जेक्ट के नोट्स को अच्छे तरीके से रिवाइज कर सकते हैं और आएगा हमारे नोट्स से ही, ठीक है। पिछली बार भी हमने जो ग्रुप चलाया था उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए थे, लेकिन जब आंसर की बाहर आई थी तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी जब लोगों को अपने क्वेश्चन पेपर मिले, क्योंकि ऑनलाइन मोड में हुआ था तो वो सब शो नहीं कर पाए थे। लेकिन बात यह है कि जो भी यहाँ पे करंट अफेयर आपको दिया जा रहा है या फिर जो भी सब्जेक्ट वाइज नोट्स दिए गए हैं, आएगा इसी में से। फर्जी किसी की लाइव क्लासेस बची है, जितनी देर में आप लाइव क्लास में उनके मुख से वो बात सुनेंगे उतनी देर में आप वो चीज़ दो तीन बार रिवाइज कर सकते हैं जो आपके काम आएगी। Live classes debates and discussion की नीड नहीं है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए यहाँ पर। ये कोई यूपीएससी पेपर नहीं देने जा रहे हैं जिसमें डिबेट्स डिस्कशन फर्जी चीज़ों पर चल रहे हैं। सोशल जो चीज़ें चल रही हैं, संदेश खाली में जो चल रहा है बहुत अनफॉर्चुनेट है, लेकिन उसका डिबेट डिस्कशन आपके एग्जाम के काम का नहीं है। आपके एग्जाम के काम का जितना भी करंट अफेयर है वो हमने मंथ वाइज पीडीएफ फॉर्म में दे दिया है, वो वही सफिशियंट है, उसी से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। मतलब कहने का मतलब है कुल मिलाकर समय बचाइए, जो syllabus की डिमांड है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए। आप H C R O R O में सिलेक्ट तभी होंगे या फिर किसी भी एग्जाम में जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेक्ट तभी होंगे जब उस एग्जाम की डिमांड पूरी करेंगे, जो प्रक्रिया है उसको पूरा करेंगे तभी जो है आप सिलेक्ट होंगे। आप कितना बड़े ज्ञाता हैं, आपको कितनी नॉलेज है किसी भी डिस्कोर्स के बारे में, आप कितना अच्छा डिबेट डिस्कशन कर लेते हैं या फिर अच्छे ओरेटर हैं, उससे नहीं फर्क पड़ता है। जब तक आप वो अंक नहीं लाएंगे जो कट ऑफ जो आयोग निकालेगा या फिर जो भी एग्जाम करा रहा है करा रहा है एजेंसी, वो बताएगा कि इतना अंक चाहिए, जब तक आप उस अंक तक नहीं पहुंचेंगे सारे डिबेट डिस्कशन डिस्कोर्स सब बेकार है। तो syllabus और जो PATTERN है, जिस जिस तरीके से आपका पेपर होने वाला है उसके अनुसार आपको तैयारी करनी है, ये समझिए यहाँ पे।
जो syllabus में नहीं है वो नहीं तैयार करना है। वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी में जो जरूरी है हमने दे दिया। ज़्यादातर डेटा आधारित क्वेश्चंस होते हैं। फालतू में जो मैप प्रैक्टिस वगैरह इन सबसे बचिए। जो मैप प्रैक्टिस से आना ही नहीं है, जो मान लीजिए एक क्वेश्चन आना है 200 में से, वो भी जो है फैक्चुअली कवर हो जाता है। कंट्री कैपिटल पूछ रहा है, उसमें मैप की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो चीज़ आपके एग्जाम के काम की नहीं उससे बचिए। अगर आप अदर कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए आप तैयारी कर रहे हैं पीसीएस एग्जाम की, तो वो करते रहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ H C R O R O की तैयारी कर रहे हैं तो सिर्फ वही तैयारी करिए जो आपके syllabus में है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए बस। कुल मिलाकर एच सी आर ओ की तैयारी और हमारा ग्रुप कैसे चलेगा ये इन पॉइंट्स में समराइज्ड है। आपको रेगुलर स्टडी करना पड़ेगा, जो दिया गया है वही स्टडी करना है। अलग अलग से नहीं पूछेगा कि हम ये बुक ले सकते हैं वो बुक ले सकते हैं, सिर्फ समय की बर्बादी होगी। जो कंटेंट यहाँ पे दिया गया है study for civil services team के द्वारा, इसी को आपको स्टडी करना है और जल्दी से syllabus फिनिश करने पर फोकस करिए। जो जो चीज़ें बताई गई हैं, जैसे करंट अफेयर हो गया, यूपी करंट अफेयर जितना दिया गया उसको स्टडी करने पर फोकस करिए, उसको फिनिश करने पर फोकस करिए जितने पॉइंट्स दिए गए syllabus के, जिससे आप बार में बाद में रेगुलर रिवीजन कर सकें। क्योंकि एक बार H C R O R O का नोटिफिकेशन आ गया, तीस चालीस पचास दिवस में ये लोग एग्जाम करा लेते हैं, ट्रैक रिकॉर्ड आपने देखा होगा पिछली बार भी। तो रेगुलर रिवीजन और प्रैक्टिस यहाँ पे करना पड़ेगा आपको, और syllabus जल्दी से कंप्लीट आपको कर लेना चाहिए। विद इन थ्री मंथ्स इस ग्रुप के शुरू होने के बाद आपको कोशिश करना है कि आप syllabus कंप्लीट कर चुके हो, जो सब्जेक्ट वाइज नोट्स दिए गए उसको पढ़ चुके हो, जिससे आप बार बार रिवीजन करें और प्रैक्टिस करें और अपने को एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी नंबर लाने के लिए कंसोलिडेट कर सकें 200 में से। डिस्कशन ग्रुप का support full paid group members को मिलता है। कोई भी आपका डाउट है study मटेरियल से संबंधित, syllabus संबंधित, पीवाईक्यू संबंधित, तो वहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हैं। इसी वजह से फुल पेड ग्रुप मेंबर को डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट दिया जाता है। आप वहाँ पर मैथ्स के रीजनिंग के डाउट अपने पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है किसी भी सब्जेक्ट से एसोसिएटेड तो वहाँ पर पूछ सकते हैं। विद इन सिक्स आवर्स जो है आपको रिप्लाई वहाँ पर किया जाता है। तो मैक्सिमम सिक्स आवर्स तक का समय होता है, लेकिन इतना दिन के समय में आपको वेट करना नहीं होता है। आपको जैसे ही मतलब क्वेश्चन आपका भेजा जाता है, दिन के समय में हमारी एडमिन टीम एक्टिव रहती है, आपका जवाब देती है। मान लीजिए आप एकदम नाइट में पूछते हैं, बारह एक बजे कुछ लोग डाउट पूछते हैं, तो अगले दिन सुबह में उनका डाउट सॉल्व करके बता दिया जाता है। ये आपका क्विज ग्रुप है जिससे आपको प्रैक्टिस करना है। इसका मैं ओवरव्यू दे दे रहा हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन का लिंक यहाँ पे गिवन है, आप यहाँ पे जा सकते हैं। ये जो पिंड मैसेज है आपके यहाँ पे बीच में दिखेगा आपकी डिवाइस में, मेरे यहाँ पे साइड में आ रहा है। यहाँ पर हम लोग हल्का सा टच कर देंगे। यहाँ पर हल्का सा टच करने के बाद आपको फर्स्ट क्वेश्चन का लिंक यहाँ पे देगा। तो इस तरीके से आप इसको जा करके लिंक को फर्स्ट क्वेश्चन को एक्सेस कर सकते हैं। क्विज कैसे अटेम्प्ट करना है इसका एक वीडियो भी मैंने बना कर दिया था, तो इसको आप देख सकते हैं, इससे पूरा समझ जाएंगे क्विज कैसे अटेम्प्ट करना है। जैसे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करते हैं? Who presides over Lok Sabha in the presence in the absence of speaker and deputy speaker. तो जैसे मैंने यहाँ पे सी चुना तो ये गलत है, तो आंसर यहाँ पे क्या है, डी है। और डी में क्या है, अध्यक्ष, ये इसमें लिखा हुआ है जैसे बल्ब एक्सप्लेनेशन में अध्यक्ष द्वारा निर्धारित दस सदस्यीय पैनल एक सदस्य का एक सदस्य जो है करता है।
ऐसे ही जैसे क्वेश्चन आते हैं H C R O A R O में, वैसे ही यहाँ पे बताया गया ज्वालामुखी से कौन सी गैस निकलती है, तो जैसे हमने यहाँ पे डी चुना एस ओ टू, तो ये सही हो गया। तो इस तरीके से जो आंसर टिक मार्क के साथ है वही आपका सही उत्तर है। Enabling the business agriculture report किसकी है, मान लीजिए हमने यहाँ पे चुना डब्ल्यू टी ओ, तो यहाँ पे गलत उत्तर हो गया। गलत उत्तर में क्या लगता है, क्रॉस, रेड क्रॉस लग जाता है, ठीक है। और सही उत्तर में क्या लगता है, व्हाइट टिक मार्क लगा रहता है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है तो यहाँ पे एक व्हाइट टिक मार्क यहाँ पे गिवन है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जूम करके देखिए, यहाँ पे एक व्हाइट टिक मार्क है। इसमें परसेंटेज से नहीं देखिएगा, परसेंटेज कई बार कम ज़्यादा होता है, उससे नहीं मतलब है। व्हाइट टिक मार्क आपका सही उत्तर डिनोट करता है। शेड्यूल्ड बैंक की पेड अप कैपिटल कितने से कम नहीं होनी चाहिए, मान लीजिए मैं यहाँ पे सात लाख चूज करता हूँ जो कि गलत है, तो पाँच लाख हमारा सही उत्तर है, इसमें टिक मार्क लगा हुआ है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन यहाँ पे करिए और कई सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके हैं, इसका आप लाभ लीजिए और अपनी तैयारी को मजबूत करिए।